उत्राखंड में भाजपा के वर्ष्ट नेता पूर्व कैबनेट मंत्री केदार सिंग फूनिया का निधन हो गया पे लंबे समय से बिमार थे केदार सिंग फूनिया उत्राखंड की राजनीती में दो दशक से भी जादा समय तक सक्री रहे वे उत्रखंड की साथ ही उत्रप्रदेश में भी कैबिनेट मंत्री रह चुके थे इसकी साथ ही उन्होंने उत्रखंड राज्जो निर्मान अंदोलन में भी एहम भूमी का निभाई थी सियंप उश्कर सिंधामी ने मंत्री के दार सिंग के निधन पर शोक जताया है उन्होंने ट्वीटर पर पोस्ट करते हुए लिखा कि भारतिय जनता पार्टी के वरिष्ठ निता एवं पूर्ब कैबिनेट मंत्री के दार सिंग्फोनिया के निधन का समचार अत्यंत दुखद है भगवान दिवंगत आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान एवं शूककुल परिवार को ये असीम कश्ट सहन करने की शक्ती प्रदान करें आपको बता दें कि मंत्री के दार सिंग्फोनिया ने 1979 में पहली बार वधान सभग के लिए निर्दालिय चनाव लड़ा था लेकिन विहार गए थे तब 1991 में वधान सपच्चनाव लड़े और यूपी में कल्यान सिंग की सरकार में परेटन मंत्री रहे वर्ष 1993 और 1996 में वधान सभग में जीत गए थे में उत्राखंड रज निर्माण के बाद अंतरिम सरकार में भी लूक निर्माण वभभाग उपरेटन मंत्री रहे उत्राखंड में 2007 में हुए विदान सभग में भी उन्होंने जीत दर्स की थी लेकिन खंडूरी सरकार में फिम्मंत्री मंदल में शामिल नहीं हो पाए थे एंटेन न्यूस की तस्क रिपोर्ट